दोस्तों, अभी कुछ घंटे पहले की बात है, यहाँ पे एक नया tv spot लीक हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ये ऑफिशियली नहीं आया है, बल्कि सीधे लीक हुआ है japan से। अब आप लोग तो जानते हैं spiderman no way home japan में 7 जनवरी 2022 को रिलीज़ हो रही है, यानी काफ़ी लंबा टाइम गैप है। लेकिन फिर भी वहाँ पे भी तो प्रमोशन चलेंगे। लेकिन सबसे खास बात tv spot की ये है कि हम लोग को कुछ नए सीन दिखाए गए हैं और एक सीन ऐसा है जिसे देख के ऑडियंस बिल्कुल भी विश्वास नहीं कर रही है कि वो रियल है कि नहीं। चलिए उस सीन के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा डिटेल में। अब दोस्तों यहाँ पे ट्रेलर की शुरुआत होती है पीटर पार्कर और एमजे से, दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं। हाँ, ये हम लोग को पहले ट्रेलर में दिखाया गया है, लेकिन इसमें थोड़ा सा और सीन हम लोग को दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज पीटर पार्कर से कह रहे हैं कि सुपर विलन्स आ रहे हैं अलग यूनिवर्स से, ये भी हम लोग को पता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे जैसे डॉक्टर स्ट्रेंज का डायलॉग आता है कि वो लोग आ रहे हैं और मैं उन्हें रोक भी नहीं पा रहा, हम लोग देखते हैं टॉबी मैगवायर के Spiderman को। जी हाँ दोस्तों, ये मैं नहीं कह रहा, यहाँ पे टीजर ट्रेलर में दिखाई दे रहा है, आप लोग भी सर्च करके वो टीजर देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ कि मान लीजिए जो tv spot लीक हुआ है तो इसे जानबूझ के ऐसा बनाया गया एडिट करके कि ऐसा लगे कि टॉबी मैगवायर का भी उसमें लीक हो गया है, या फिर ये कुछ और है। क्या ये रियल tv spot है कि नहीं, ये आप लोग ज़रूर बताएगा। लेकिन मेरे हिसाब से अगर ऐसी बात होती है तो ये अब तक की सबसे बिगेस्ट लीक होगी, क्योंकि दोस्तों अचानक से tv spot में टॉबी मैगवायर का दिखना कोई आम बात नहीं है। वैसे दोस्तों कल की डेट में एक और फोटो आई, आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे Spiderman की मर्चेंडाइज को प्रमोट किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखें, ये इमेज हल्का सा क्रॉप हो गई है, लेकिन अगर हम लोग नोटिस करेंगे तो हम लोग को टॉबी मैगवायर के Spiderman का हेड दिखाई देगा। अब दोस्तों ये हर डायरेक्शन से क्या कंफर्म कर रहा है, सोनी जानबूझ के दिखा रहा है या फिर एक बहुत बड़ी फ़ैन एडिट है। अगर ये फ़ैन एडिट है इस बात का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि आज नहीं तो कल हम लोग ये मूवी देख लेंगे और हम लोग को पता चल जाएगा कि बाकी दो Spiderman है भी कि नहीं। लेकिन अगर ये चीज़ रियलिटी है तब इससे अमेजिंग बात और कोई हो नहीं सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे शायद एक और मिस्टेक है। अगर आप लोग वो जापानीज़ ट्रेलर देखेंगे या फिर क्या tv spot, तो यहाँ पे जितने भी डायलॉग हम लोग को सुनाई दे रहे हैं वो सब इंग्लिश में है। तो अगर ये जापानीज़ का डब वर्जन है तो जो भी लैंग्वेज होगी वो जापानीज़ होगी ना। तो यहाँ पे अगर ये सब फ़ैन एडिट है तो मेरे हिसाब से वो जापानीज़ डबिंग करना तो भूल ही गया है, और ये सब ऐसे जानबूझ के किया गया है कि ऐसा लगे कि tv spot लीक हो गया है और इसमें हम लोग ने टॉबी के Spiderman को देख लिया है। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आपने वो अब तक नहीं देखा है तो प्लीज़ एक बार सर्च कीजिएगा और कंफर्म करके बताइएगा कि आपके हिसाब से आपको ये क्या लग रहा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा, और अगर आप दोस्तों ऐसे ही unique super hero content enjoy करना चाहते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।